नमस्कार, मैं अवंतिका रॉय, दृष्टि नाउ में आपका स्वागत है। जब भी चाय की बात आती है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जिक्र जरूर किया जाता है। आज हम भी आपको ऐसे चाय वाले से मिलवाने वाले हैं जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे उसके चाय के ब्रांड के नाम को सुन के। अभी हम खड़े हैं रांची के कोकर में, जहां आप देख सकते हैं कि एक चाय का स्टॉल लगा हुआ है, B.com chaiwala स्टॉल। तो आइए हम इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि B.com chaiwala जो इन्होंने ये नाम रखा है इसका क्या मतलब है। क्या नाम हुआ आपका?
आकाश नाम है मैम मेरा।
आप ये B.com chaiwala नाम मतलब जो रखे हैं इसका क्या मतलब है, क्या सोच के रखे हैं?
ये तो बस एक ब्रांड का नाम है मैम, जो इसको फेमस करने की कोशिश कर रहे हैं।
आप यहाँ पे चाय जो बेच रहे हैं इस पे घर वालों का क्या रिएक्शन है आपके?
घर वालों का नॉर्मल है मैम, वैसे कुछ खास नहीं है। ये मतलब मेरा
घर वालों को पता है कि आप यहाँ पे चाय बेच रहे हैं?
खुद का स्टार्टअप है मैम, काफ़ी टाइम से हम सोच के रखे थे ये स्टार्ट करने का, तो फैमिली में भैया एंड ऑल काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं इस बात का।
तो ये मतलब जो आप चाय बेच रहे हैं कुछ फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से या फिर ऐसे?
सबको ऐसा लगता है कि कोई प्रॉब्लम होगा या फिर कुछ तकलीफ होगा एंड ऑल, लेकिन वैसा कुछ है नहीं ma'am, financial crisis and all कुछ नहीं है। ये बस एज आ शौक हम कर रहे हैं, ये हमारा पैशन है, हमको बिजनेस काफ़ी टाइम से करना ही था तो वही स्टार्ट किया मैम।
तो ये मतलब कब से स्टार्ट किया आपने ये करना?
ये ऑलमोस्ट अक्टूबर से हम स्टार्ट कर दिए थे मैम, लॉकडाउन के बाद से मैम, अक्टूबर 10।
लॉकडाउन से या लॉकडाउन के बाद से? तो मतलब यहाँ लोगों को मतलब यहाँ जो मतलब आते हैं अगल बगल में B.com chaiwala देख के लोगों का क्या रिएक्शन होता है?
पहले तो काफ़ी स्ट्रेंज बिहेव करते थे मैम कि ऐसा नाम क्यों है एंड ऑल, फिर सबको पता चला गया कि नहीं ये स्टार्टअप है, तो उसके बाद सब पार्टिसिपेट करने लगे, सबको टेस्ट भी अच्छा लगता है, तो एवरीवन लाइक्ड it.
कहाँ से मतलब कहाँ से हैं आप? यहीं रांची से?
जी मैम, यहाँ पे हैदर अली रोड में हम रहते हैं। यस
नाम रखे, ये आइडिया आपको कहाँ से आया था ये ब्रांड का नाम रखने के लिए?
मैम, हर <clears throat> brand का नाम ऐसा होना चाहिए जो हमेशा दिमाग में रह जाए, ये मेरा थिंकिंग है। ऑब्वियसली मार्केटिंग के ऑब्वियसली किताब पढ़े हैं तो सोचे थे जो नेम होगा काफ़ी अट्रैक्टिव होना चाहिए, तो I thought it would be a good name to go.
तो आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं? आप पढ़ाई कहाँ तक?
ग्रेजुएशन अभी जस्ट कंप्लीट हुआ है मैम 2020 में, अभी मास्टर्स के लिए अपील कर दिए हैं।
मास्टर्स कर रहे हैं। तो आप यहाँ मतलब कितने देर तक चाय यहाँ पे बेचते हैं आप?
ऑलमोस्ट पार्ट टाइम जॉब है मैम ये, ऑलमोस्ट 4 to 5 hours हम देते हैं इसमें।
तो 4 से 5 घंटे में फिर आपको मतलब कितना सारा सामान लगता होगा, कितने दूध वूध कितना खर्चा होता होगा?
दूध एंड ऑल तो टाइम के साथ बढ़ते जा रहा है मैम, पहले काफ़ी कम था स्टार्टिंग में, अभी लेकिन काफ़ी टाइम से हो गया है, तो आसपास के लोग भी जानने लगे हैं, तो ऑब्वियसली सेल काफ़ी बढ़ गया है।
तो आप यहाँ खुद करते हैं या फिर अपने कोई स्टाफ भी रखा हुआ है?
अभी तो स्टार्ट किया मैम, तीसरा महीना चल रहा था, अभी खुद ही कर रहे हैं, बाद में इसमें और ऐड करेंगे सामान सब।
तो मतलब ये जो आप 4-5 घंटे लग दिन भर में आप कितना कितना मतलब 4-5 घंटे में कितनी कमाई होती होगी आप?
मैम ये तो कॉन्फिडेंशियल है मैम, ये तो नहीं बता सकता, सॉरी।
मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने चाय के कप में भी, मतलब अपने कप में भी B.com chaiwala लिख के रखा है।
ये तो मैम पैशन है ना, तो इसमें आप जितना भी एफर्ट डालिएगा वो काम काम नहीं लगता है। तो हम अपनी तरफ से जितना हो पा रहा है उतना कर रहे हैं।
हमारे बीच कुछ ग्राहक भी है, आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि वो कब से आ रहे हैं आप लोग यहाँ पे चाय पीने?
ये मेरा सेकंड टाइम है।
हाँ,
मैं पहले भी इधर से जब गुजर रहा था तो देखा कि B.com chaiwala.
आपने जब फर्स्ट टाइम ये B.com chaiwala देखा तो क्या रिएक्शन क्या रहा?
जी, मैं ये पोस्टर देखकर ही आया था कि B.com chaiwala इन्होंने नाम क्यों रखा हुआ है। तो पहली बार मैं इनसे आया, इनसे बात किया, फिर चाय पिया। चाय का टेस्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो फिर मैंने अपने फ्रेंड्स को बताया, ये सारे मेरे फ्रेंड्स हैं, तो ये लोग भी इंटरेस्टेड हुए कि चलो जाके देखते हैं टेस्ट कैसा है और क्या ख़ास है यहाँ। तो फिर इनको लेके आए तो इनसे।
आप लोग का फर्स्ट टाइम है,
हाँ, फर्स्ट
हाँ, हम लोग का सारे का फर्स्ट टाइम है।
कैसा लगा मतलब ये चाय का टेस्ट आप लोगों को यहाँ?
चाय का टेस्ट अलग था और अच्छा था, काफ़ी अच्छा था।
चाय का टेस्ट बहुत अच्छा है।
B.com chaiwala नाम देख के आप लोगों का क्या रिएक्शन है?
B.com chaiwala जब हम जाने तो हमको अच्छा लगा, क्योंकि एक इंस्पिरेशन है कि अगर हम स्टार्टअप करना चाहते हैं तो फिर हम लोग कर सकते हैं, चाहे छोटे से ही स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये एक न्यू इंस्पिरेशन है कि हम लोग छोटे थोड़े ही पैसे में या पॉकेट मनी से भी स्टार्ट कर सकते हैं न्यू बिजनेस। तो ये काफ़ी इंस्पिरेशन है ऑल यूथ के लिए।
आप बताइए, आपको
चाय अच्छा ही लगा बहुत। इधर दोस्त लोग साथ आए हुए थे तो आज फर्स्ट ही टाइम था आज मेरा।
फर्स्ट टाइम था आपका, कैसा लगा चाय?
चाय बहुत अच्छा लगा।
और फिर आप आएंगे दोबारा यहाँ?
फिर इस रोड से जब भी गुजरेंगे यहाँ चाय पियेंगे जरूर।
Thank you. जैसा कि हमने इनसे अभी बात किया तो आपने इनके बातों को सुना। इनका चाय बेचने का मकसद कोई फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब होने की वजह नहीं है, ये आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं, ये इनका शौक है और वो चाहते हैं कि ये B.com chaiwala जो ब्रांड है वो इसको वो बहुत आगे तक ले जाना चाहते हैं। रांची से रिकी राज के साथ अवंतिका रॉय, दृष्टि नाउ।